भाशार्थ, भारती देवी सूर्य दिप्ति हमारे यग्य में जल्द आए, मनुष्य की भाती इस यग्य की बात का स्मरन करके इला देवी यहां आगमन करें तता सरस्वती देवी भी शीघर आएं उत्तम कारे करने वाली ये तीनों देवियां इस यज्य में आकर सुखप्रद आसन पर विराजें भाशार्थ जो तुस्ता देव संसार को उत्पन करने वाले इन द्यावा प्रत्वी को नाना प्रकार के रूपों से सुशोभित करता है तथा जो सभी भुवनों को अनेक पदार्थों से सुशोभित करता है हे होता तू ग्याता स्रेष्ट कामना वाला और यग्यशील है इसलिए इस यग्य में आज उस त्वस्ता देव की यथा योग्य उपासना पूजा कर भाशार्थ हे यूप तू स्वयंग अपने सामर्थ से रितूओं के अनुसार देवों के लिए अन आदि एवंग अन्य होमी द्रव्य स्रेष्ट प्रकार से लाकर प्रदान कर वनस्पत शमिता देव और अग्य मीठे घी से हवी का आश्वादन करें भाशार्थ उतपन होते ही अग्नी ने यज्य का निर्मान किया वह देवों का अग्रणी हुआ बाद में इस यज्य के मुख्य स्थान में होता की इक्छा के अनुसार वेदमंत्र का उच्चारण हो स्वाहाकार से अग्नि में अर्पित किया हुआ हवी देव भक्षन करें एक आदशोत तरशततम सुक्तम भाशार्थ हे स्तोताओं जैसी जैसी मानमों की बुद्धियां होती हैं वैसी वैसी ही इस्तोति करो हम यथार्थ स्तोत्रों से इंद्र को अपनी और आकरष्ट करते हैं वह बल्वान इवन ग्याता है इसलिए वह स्तोता भक्तों को चाहता है भाशार्थ जलस्थान का अंतरिक्ष का धारक वह इंद्र प्रकाशता है वह विख्यात है तरुन गाय के उत्पन ब्रिशव जिस प्रकार गौवों के साथ मिलता है उस प्रकार हो वह बड़े गर्जन से सबसे उपर विराजता है तथा महान लोकों को भी ब्यापता है भाशार्थ इस स्तोत्र का स्रमण इंद्र ही जानता है वही जैशील तथा उसने ही सूर्य का मार्ग बनाया है अविनाशी बिजई इंद्र ने सेना को प्रकट किया तथा यग्य में आगमन किया वह स्वर्ग के प्रभु एवंग गायों के अधिपति हुआ वह चिरंतन एवं सबसे अधिक शक्तिशाली है भाशार्थ इंद्र ने अंगिरों से इस्तुत होकर महान जलपूर्ण बादल का कार्य अपने महान सामर्थ से नस्ट किया तथा उसने ही विपुल जल निर्मान किया जो सत्य रूप द्यूलोक में सबके धारक बल को धारण किया भाशार्थ इ दूलोक एवं पृतवी दोनों का प्रतिनिद है इसलिए वह सभी यग्यों को जानता है वह शुष्ण ताप का संहार करता है वह सूर्य द्वारा विश्थित आकाश एवं पृतवी को प्रकाशित करता है व्रिश्ट अन आदि से संपन्य करता है संस्थापकों में 28 स्रेश का संहार किया हे धर्शन सील इंद्र अज्ञानी और प्रकाशित एवंग बर्धिश्न उसकी कुटिल मायाओं को समर्थ वज्ज द्वारा यहां तुमने नस्ट कर डाला और हे अईश्वर्यवान इंद्र बाहूं में बल पराक्रम युक्त हुआ भाशार्थ जब उशाएं मिलती हैं तब सूर्य की किरणों ने आश्चर्य कारक अधुत वर्णों की शोभा प्राप्त की बाद में जब आकाश में नक्षत्र नहीं दिखाई देता तब सब जगह जाने वाली सूर्य की किरणों को कोई भी नहीं जानता यह सत्य है भाशार्थ जो जल इंद्र की आग मूल भाऑ कहां है तथा तुम्हारा मध्य भाग कहां है तथा निषय से अंत भाग कहां है भाशार्थ हे इंद्र जब वित्रा सुर्णे ग्रसी हुई जलधाराओं की नदियों को तुमसे मुक्त प्रकट किया तब वे बहुत जोर से बेग से सब और बहने लगी तथा जो इंद्र की कामना से मुक्त हो जाती हैं वे अनंतर बहुत शुद्ध जलयुक्त होकर बड़े बेग से एक स्थान पर नहीं ठहरती भाशार्थ एक साथ मिलकर बहने वाली नदियां जल धाराएं कामातुरा इस्त्रियों की भात सागर को प्राप्त हो जाती हैं शत्रुओं को शित्ल करने वाला तथा शत्रुओं की नगरियों का नाशक इंद्र सदैवही इन जलों के स्वामी हैं हे इंद्र हमें प्रत्वी पर के नाना प्रकार के अईश्वर्य संपत्ति प्राचीन म्रद इस्तोत्र इवन घर प्राप्त हों द्वादशोत्तर शततम सुक्तम भाशार्थ हे इंद्र तू अभिशव किये हुए सोम रस को अपनी इच्छा नुसार ग्रहन कर प्रातः काल में प्रस्तुत सोम सबसे पहले तेरा ही है तेरा ही सबसे पहले पान करना उच्छत है हे वीर इंद्र तू शत्रूं के संगहार के लिए उत्साहित हो तेरे पराक्रमों का वर्डन हम वेद मंत्रों से करते हैं भाशार्थ हे इंद्र मन से भी बहुत वेगवान जो तेरा रथ है उससे तूं हमारा सोम प्राप्त करने के लिए पीने के लिए आ तेरे रथ के घोड़े शीग रही आगे वेग से आएं जिन बलशाली अस्वों से प्रसंचित होकर तूं जाता है भाशार्थ हे इंद्र सुवर्ण की भाद सूर्य के तेज से तथा उत्तमोत्तम रूपों से तूं अपने शरीर को विभूशित कर हम मित्रों से बुलाया जाता हुआ देवों के साथ तूं सदैव हमारे साथ रहकर इस यग्य में बैठ तथा सोम पान से आनंदित हो भाशार्थ हे इंद्र जिस तेरे सोम पान से मत होने पर महिमा होती है तेरे उस महिमा को सामर्थ को ये महती द्यावा प्रथवी भी आखलन नहीं कर सकती तूं अपने प्रिय अश्वों को रत में जोत कर प्रीतिकारक अन्न को सोम युक्त यग्य सामक्परी को लक्ष करके ह हमारे यग्यस्थान में आओ भाशार्थ हे इंद्र जिसका सोम पान करके तुँ आश्चर्य कारक युद्धोप योगी साधनों से हर्श युक्त होकर शत्रूँ को बार बार नस्ट करता है वह सोम तेरी प्रसन्नता के लिए ही अभिशुत किया गया है वह यजमान तेरे यही स्रेष्ट इस्तुत प्रेरित करता है भाशार्थ हे इंद्र हे सो यज्य करने वाले इंद्र यह तेरा चिरकाल से ही प्राप्त पात्र है इससे सोम का सेवन कर यह मदकर एवं मीठा सोम रस से परिपूर्ण भरा हुआ है जिसको सब देव भी सदैव चाहते हैं भाशार हे तेजस्वी, हे कामनाओं के वर्षक, हविर युक्त, भक्त गण नाना प्रकार से तेरी ही इस्तुत करके तुझे ही बुलाते हैं, हमारे ये यग्यकार्य तेरे ही लिए अत्यंत मीठे सोमरस से युक्त हैं, इसलिए तू उनमें प्रसन हो, भाशार्थ, हे इंद्र, तेरे स सबसे पहले कि ये उत्तम कारे को, पुरातन पराक्रमों को अभी मैं वर्डन करता हूं, जल की विस्ट करने के लिए तुमने मेघ को वज्ज से फोड़ा था, तथा ब्रिहस्पत के लिए गाय की प्राप्त सुगम कर दी थी, भाशार्थ, हे संगों के स्वामिन, गणों के म मध्य में इस्तुत सुनने के लिए बैठ, क्रांत दर्शी विद्वानों के मध्य तुझको सबसे स्रेश्ट विद्वान कहते हैं, तेरे बिना कुछ भी क्या पास, क्या दूर नहीं किया जाता है, हे धनवान इंद्र, तू महान, पूज्य, इस्तुत्य, अर्चनिय, हमारे इस्तोत्र को अनेक रूप वाला कर, भाशार्थ, हे धनवान इंद्र, हम प्रार्थना करने वाले को तेज युक्त वा विख्यात कर, हे मित्र, हे धनों के स्वामी, तू हम अपने मित्र के इस्तोत्रों को जान, हे युद्ध करता, हे सत्त के बल वाले, तू संग्राम कर, औ प्राप्य स्थान में भी हमें अईश्वर्य के भागी कर दश्मो नुवाकह त्रयो दशोत्तर शततम सुक्तम भाशार्थ उत्तजक द्यावा प्रथवी सब देवों के साथ इंद्र के शत्रूं के शोशक बलकी रक्षा करें जब महान कृत्यों को करने वाला इंद्र अपनी स स्रेष्ट महिमा को सामर्थ को प्राप्त करता है तब करत्त वान वह सोम का सेवन कर दद्धिगत हुआ भाशार्थ विश्णू ने मीठे सोम के लता खंड को प्रेरित कर इसके सामर्थ से प्राप्त इंद्र की उस महिमा का नाना प्रकार से वर्डन किया इस्तुत की धनवा इंद्र सहयोगी देवों के साथ जाकर वित्र का संधार करके सबसे स्रेष्ट हुआ भाशार्थ संग्राम के लिए अस्त्र शस्त्रों को धारण करता हुआ इंद्र जब प्रतिकार के लिए सामने से आने वाले शत्र